Hey guys what's up it's me Ashutosh. आज मॉर्निंग में हम लोगों का बेसिक शिक्षक भर्ती का पाठ्यक्रम आ चुका है, जिसकी हम लोग प्रिपरेशन ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं। इनके सिलेबस देने से पहले ही हम लोगों ने अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है और आप लोग होप सो सारे वीडियोस बहुत ज़्यादा इंजॉय भी कर रहे हैं। अभी मैथमेटिक्स चल रही है तो आप लोग उसके साथ लगे रहिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करते रहिए और कमेंट्स देते रहिए ताकि हमको और कुछ अच्छा कर पाएँ। तो सबसे पहले आज जो इनका मॉर्निंग में जो सिलेबस आया है <clears throat> सबसे पहले तो एक बार ये देखिए, देख लेते हैं कि इन्होंने दिया क्या है। ये देखिए, ये आई है इनकी कटिंग, ठीक है। तो इसमें ये है Hindi, English forty marks, science twenty marks, mathematics ten marks, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन। अच्छा, पहले सामाजिक अध्ययन था, पर्यावरण इन्होंने ऐड नहीं किया था, है ना, लेकिन इसका जो वेटेज था वो ज़्यादा था पहले, अब है वेटेज कम। इसके बारे में आगे थोड़ा भी डिटेल में देखेंगे। शैक्षणिक कौशल है दस नंबर का, बाल मनोविज्ञान है दस नंबर की, सामाजिक अध्ययन या फिर इसको बोलेंगे सामान्य ज्ञान या समसामयिक घटनाएं, ये तीस नंबर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पर अभी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। रीजनिंग पाँच नंबर की है, साइंस एंड टेक पाँच नंबर का है। और जो इनका एक सबसे लास्ट में जो आप लोग देख रहे हैं जीवन कौशल ऑब्लिक प्रबंधन करके दिया हुआ है, दस नंबर का है। और ये एथिक्स है, इसको इंग्लिश में एथिक्स कहते हैं। और ये बेसिकली आईएएस के जो आईएएस का जो पाठ्यक्रम है, उनका जो करिकुलम है, उसका टॉपिक है ये। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि ये क्या चीज़ है। और ये बहुत ईजी होता है, इसमें बहुत ज़्यादा लोड मत लीजिएगा इसके लिए, ठीक है ना। और ये हमारी जो विज्ञप्ति आई है ये कार्यालय सचिव बेसिक उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद से आई है। तो ninety, ninety five to ninety nine percent ये ऑथेंटिक ही है और एक परसेंट तो अगर कुछ भी हो सकता है, बाकी तो ऑथेंटिक है। तो अब सबसे पहले चलिए देखते हैं कि है क्या इसमें। तो ये देखिए, ये हमारा पेज था जिसमें हमने नियमावली बेसिक शिक्षक, अच्छा इससे पहले हम लोगों ने इसका एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ था, जो सबसे पहला वीडियो था, तो आपको पता होगा। तो तब हमारा प्रस्तावित था उस हिसाब से था। अब हम इसमें मैंने कहा था कि अगर कुछ भी चेंज होगा तो हम तुरंत आपके लिए वो अपग्रेडेड लेके आएंगे। सो हम अपने प्रॉमिस के हिसाब से हम लेके आए ये वीडियो आपके लिए, जो भी अपग्रेड है इसमें। नियमावली में देखिए कोई संशोधन अभी तक मतलब जो हो चुका था एज इट इज़ वही है। बस में ये देखिए राइट हैंड साइड पे जो हमने रेड पेन से क्रॉस किया है, पेपर सेकंड दीर्घ उत्तरीय निबंधात्मक, ये टोटली कैंसिल है, ऐसा अब कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। और जो एक हमारे मन में कन्फ्यूज़न था, ये देखिए हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये हमारा बेसिक शिक्षक, ये मैंने आपको देखिए पहले भी बताया था, ये हमने डिस्कस सब किया था। अब देखिए इसमें जो सेकंड पेपर है शिक्षण अधिगम, पहले था तीस मार्क्स का, अब ये है टोटल दस मार्क्स का। नीचे जो निबंध है पहले वो होना था बीस नंबर का, लेकिन अब उसको टोटली कैंसिल कर दिया गया। रीज़न क्या था इसके पीछे जो भी हो, लेकिन अब ये नहीं होना है, ठीक है। और अब जो है टोटल हमारा जो क्वेश्चन पेपर होगा वो one hundred and fifty marks का होगा और तीन घंटे मिलेंगे, मतलब कि 150 क्वेश्चंस हमें करने होंगे 180 मिनट में, ठीक है ना। और जो इसका पैटर्न है वो भी फिलेट टाइप की आएंगी, उसमें ऊपर क्वेश्चन दिया रहेगा, नीचे स्पेस होगा और वहीं पे आपको लिखना होगा। तो ठीक है, तो जहाँ तक मतलब ये अप्रॉक्सीमेशन है, मैं बिल्कुल मुझे श्योर नहीं पता है ऐसा होगा कि नहीं, लेकिन जहाँ तक ऐसा होने वाला है, ठीक है।
तो अब जल्दी जल्दी देखते हैं आगे। देखिए जैसे हिंदी में है, हिंदी में पहले था व्याकरण, अपठित, प्राथमिक स्तर पर शैक्षणिक विधियाँ, लेखन कौशल, इंग्लिश में यही था teaching skills, comprehension, grammar, tense. अब इन्होंने चेंज करके यार क्या कर दिया है, अब इन्होंने हिंदी और इंग्लिश में सिर्फ ग्रामर रखी है और कॉम्प्रिहेंशन रखा है, मतलब पठित, अपठित गद्यांश और पद्यांश। तो इन्होंने वहाँ से टीचिंग स्किल्स हटा दिया है। अब ये क्वेश्चन पेपर में आएगा कि नहीं आएगा ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि टीचिंग स्किल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। इन्होंने पता नहीं हटा कैसे दिया, लेकिन हमारे हिसाब से तो ये चीज़ होनी चाहिए थी, बहुत ही आसान चीज़ होती है और यहाँ से एक दो नंबर आप ले सकते थे। चलिए अगर हटा दिया तो सो फॉर सो गुड, हमें पढ़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं तो यही कहूँगा कि मतलब आप लोग एक बार सरसरी नज़र से देख के जाएगा, क्योंकि भरोसा नहीं यार इन लोगों का, ठीक है। हिंदी इंग्लिश हमारा ऑलरेडी हो चुका है। अब आते हैं हम आपके आ जाते हैं, हम मैथ्स पे आ जाते हैं। तो मैथ्स में देखिए जितना जो कुछ था इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, बस मैथ्स जो है हमारी ट्वेंटी मार्क्स की हो गई है। उधर हिंदी इंग्लिश पहले पंद्रह पंद्रह नंबर की थी, अब बीस बीस नंबर की हो गई है, मतलब कि चालीस नंबर की। और मैथ्स जो है हमारा वो ये देखिए बीस नंबर का हो गया है। इसमें कुछ चीज़ इन्होंने हटाया नहीं है, बस तीन चीज़ें जोड़ दी हैं। एक तो विभाज्य गुणनखंड जोड़ दिया है जो कि बहुत ईजी है, हम लोग डिस्कस वैसे भी करते हैं क्योंकि नंबर सिस्टम का पार्ट था, पढ़ने वाले थे। एक एक नियम मतलब ये यूनिटरी मेथड, ये कुछ नया नहीं है, एक एक नियम कोई परिभाषा इसकी नहीं होती, इसको हम यूज़ करते हैं अपने क्वेश्चंस में, तो वो हम वैसे भी पढ़ने वाले थे। सामान्य बीजगणित, हाँ ये एक टर्म जो है नया ऐड किया है, तो इसमें बहुत परेशान मत होइए, बस ऐसा होता है जैसे कोई क्वेश्चन नहीं आते थे, एक्स प्लस वाई की वैल्यू है सात और एक्स माइनस वाई की वैल्यू है दस, तो बताइए एक्स और वाई का मान कितना है। तो बहुत ही बेसिक और आधारभूत क्वेश्चन ये पूछेंगे आपसे, तो हम डिस्कस कर लेंगे। तो मैथ्स में कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है, बस नंबर जो है वो आपके बीस नंबर हो गए, ठीक है। अब हम देखते हैं सामान्य अध्ययन। सामान्य अध्ययन में यार कुछ चेंज नहीं किया इन्होंने, सिर्फ और सिर्फ मैंने ये देखिए रेड स्केच पेन से मैंने आपको बोला ही था मिसिंग थिंग है, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का पार्ट इन्होंने नहीं ऐड किया। ये मैंने अपने पहले वाले लेक्चर में आपको बताया था, क्योंकि मुझे डाउट था जब आईएएस और पीसीएस में डिस्कशन होता है इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का, और अब तो ये रूल है पेपर छोटा हो या बड़ा इन्वायरमेंट होना ही उसमें चाहिए, तो इन्होंने ऐड कैसे नहीं किया था, ये चीज़ मुझे थोड़ा सा लग रहा था, इसलिए मैंने आपसे बोला था। अब देखिए फाइनली इन्होंने ऐड कर ही दिया है, उन्होंने उसका नाम ही रख दिया है पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन, मतलब पर्यावरण संरक्षण, मतलब कि how to preserve our environment, ये चीज़, और प्राकृतिक आपदा प्रबंधन, ठीक है, नेचुरल डिजास्टर मैनेजमेंट, ठीक है, ये दो चीज़ें हैं, बहुत छोटी चीज़ें, एक स्लाइड में इनकी थ्योरी हो जाएगी, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता नहीं है, दो से तीन क्वेश्चन बनेंगे, वो हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। बाकी हमारा करंट अफेयर तो सॉरी, बाकी हमारा जो है ये है सामान्य अध्ययन, ये तो चल ही रहा है। उसमें दो तीन चीज़ और ऐड की, स्टार्टिंग में पृथ्वी की संरचना, सौरमंडल, अक्षांश और देशांतर रेखाएं, तो ये ज्योग्राफी का पार्ट है, और ये हो जाएगा एक स्लाइड में, एक से दो स्लाइड में निपटेगा, और मतलब इसमें बहुत ज़्यादा कुछ हेर फेर इन्होंने नहीं किया। हाँ, जो एक बड़ा हेर फेर किया है, पहले ये शायद तीस नंबर का आने वाला था, लेकिन अब शायद सिर्फ दस नंबर का आ रहा है, तो थोड़ा सा राहत की सांस है कि जीएस का पोर्शन कम है, तो जिनकी जीएस थोड़ा सा वीक होती है तो आप लोग थोड़ा सा मतलब एंजॉय कर सकते हैं इस चीज़ को। अब हम आते हैं साइंस पे। साइंस पहले दोस्त हमारा था पंद्रह नंबर का आई थिंक शायद था, और अब जो है साइंस का पार्ट है वो है हमारा ट्वेंटी मार्क्स का है शायद, टेन है ट्वेंटी है, आप लोग अभी थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं, आप लोग देख लीजिएगा उसमें। तो ये जो बाकी इसमें यार इन्होंने चेंज कुछ नहीं किया, मतलब as it is as it is पूरा सिलेबस उन्होंने उठा के रख दिया है, साइंस बिल्कुल नहीं चेंज है, ठीक है। अब अब देखिए एक चीज़ और देख लेते हैं, जो इनका शैक्षणिक शैक्षणिक कौशल वाला पार्ट था, पहले यार ये तीस नंबर का आने वाला था, तो ऐसा लग रहा था बहुत कुछ इसमें पढ़ना पड़ेगा, हर सेमेस्टर की स्टार्टिंग के जो दो पेपर होते हैं वो पढ़ने पड़ेंगे, मतलब आठ पेपर पढ़ने पड़ेंगे और नंबर आएंगे तीस। अब ये क्या है, अब इन्होंने दस नंबर का कर दिया इसको टोटल। अब लोगों को लग रहा होगा ये कठिन है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये अब आसान हो गया है। क्यों? क्योंकि अब आप कोई भी बहुत ही पतला शॉर्ट नोट्स उठा लेंगे किसी भी पब्लिकेशन का। हालांकि हम लोग अपने यहाँ पे क्वेश्चंस तो आप लोग देंगे देंगे ही देंगे, Unpaid Academy में सारे क्वेश्चन डिस्कस होंगे और मैं सीधे सीधे वन लाइनर क्वेश्चन अब बनाऊंगा इन चीज़ों के, क्योंकि इनकी थ्योरी हम डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि थ्योरी डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है जब एक लाइन में लिखना है, है ना। तो फालतू में आपका टाइम हम क्यों वेस्ट करें, अपना टाइम वेस्ट करें, है ना। तो इसमें हमें ज्ञानी बनना नहीं है, इसमें हमें सिलेक्शन लेना है, तो हम उस हिसाब से चलेंगे अब स्ट्रेटजी बना के। तो हम इसमें वन लाइनर आपको देंगे रोज़ रोज़ डेली मॉर्निंग का जो हमारा जिसमें हम वोकैब रखते थे, अब हम वोकैब नहीं रखेंगे क्योंकि वोकैब का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है। तो हम शैक्षणिक कौशल रखेंगे, मजाक मजाक में रोज़ कम से कम पचास क्वेश्चन आपके डिस्कस होंगे और एग्जाम तक तो आप परफेक्ट मास्टर हो जाएंगे। ये दस नंबर तो आपके कोई ले ही नहीं सकता आपसे, ठीक है। अब हम आते हैं बहुत जल्दी जो हमने डिस्कस किया था लिखित परीक्षा भाग दो। यार भाग दो जैसा अब कुछ भी नहीं है, भाग दो पूरा हटा दिया गया है, सिर्फ एक पेपर है टोटल एक सौ अस्सी जो होगा तुम्हारा 180 मिनट्स होंगे, मतलब कि तीन घंटे, और डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, मतलब कि आपका जो है डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तीन घंटे में आपको पेपर लिखना है। और जो इसमें शैक्षणिक कौशल पहले तीस नंबर का आने वाला था, दस नंबर का आएगा। और जो इनका निबंध था ऐसे, जो बहुत टेंशन थी यार कैसे ऐसे लिखेंगे, आज तक तो लिखा नहीं है, पैटर्न क्या होता है, स्ट्रेटजी क्या बनाएंगे, टॉपिक कहाँ से लाएंगे, कंटेंट कहाँ से लाएंगे, तो अब इसकी कोई भी टेंशन आपको लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऐसे तो यार अब आ ही नहीं रहा है। वो बीस मार्क्स जो थे, माना कि हो सकता है किसी का निबंध पोर्शन बहुत अच्छा हो तो सॉरी यार तुम्हारे लिए, लेकिन अब निबंध तो नहीं आ रहा है वो, आप फिर फर्दर कभी सिविल देंगे तो उसके लिए ऑल the best, आपका वहाँ काम आ जाएगा। लेकिन बाकी लोग इसके लिए थोड़ा सा एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि निबंध वाकई में यार थोड़ा सा एक ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है जो लोग निबंध जैसी चीज़ों से मतलब वास्तविक रूप से जुड़े नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो निबंध का पोर्शन हमारा कुछ आ नहीं रहा है, ठीक है। शैक्षणिक कौशल हम देख ही चुके हैं, पहले तीस का आने वाला था, अब दस का आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा कुछ अब है नहीं। अब चलिए ये तो सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, हमारा सिलेबस में बदलाव क्या हुआ है, ठीक है। बहुत अब हम ये देखेंगे कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या है, जो मुद्दे की बात पे आ जाते हैं, स्ट्रैटेजी रणनीति क्या है परीक्षा की। देखो यार बहुत ही साफ साफ है, हिंदी और इंग्लिश ये दो चीज़ें हमारी पूछी जा रही हैं चालीस नंबर की, ठीक।
मैथ्स आ रही है बीस नंबर की, बोलो ठीक। सामान्य अध्ययन आ रहा है दस नंबर का, साइंस दस नंबर का, current affair and arts and culture. यार ये आर्ट्स एंड कल्चर जो ये सिविल का टॉपिक है, इन्होंने बहुत सारे टॉपिक सिविल के इसमें डाल दिए हैं। जैसे आर्ट एंड कल्चर हो गया, ये आई का जो पैटर्न होता है उसमें ही होता है, अब तो पीसीएस में भी आने लगा है। और जो एथिक्स उन्होंने उधर ऐड किया है, एक सबसे लास्ट में जो आपके करिकुलम जो आज सुबह है उसमें सबसे लास्ट का जो कॉलम है वो एथिक्स का है, वो भी आई का पैटर्न का होता है। तो ये इन्होंने तीस नंबर का रखा है। अब यार एक चीज़ बताओ कि अगर इसमें हम ये पकड़ लें अपना हिंदी इंग्लिश चालीस नंबर का कवर कर लें, मैथ बीस नंबर का कवर कर लें और करंट अफेयर ये तीस नंबर का कवर कर लें, ठीक। और ये सामान्य अध्ययन तो हमारा unpaid में चल ही रहा है और वो तो मजाक मजाक में तैयार होगा, मैंने पहले ही बोला था लोड बिल्कुल मत लीजिए, उसके लिए मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं आपको पूरा कराऊंगा। साइंस दस नंबर का है, मैं हार्डली छः पाँच से छः लेक्चर लूँगा भाई, बहुत ज़्यादा, तीन फिजिक्स के, तीन केमिस्ट्री के और तीन बायो के। जब बहुत आराम से पढ़ाऊंगा, बहुत आराम से और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता दूंगा, तब ये छः लेक्चर होंगे। और छः लेक्चर आप मजाक मजाक में मतलब बीस बीस मिनट के लेक्चर होंगे, आप तुरंत खत्म करोगे। साइंस तो टच करने की कहीं से ज़रूरत ही नहीं है। तो ये सारी चीज़ें बहुत आराम से होंगी और इन सबको अगर आप ऐड कर लो तो ये हमारा हो जाता है टोटल 110 नंबर। मतलब कि डेढ़ सौ में से यार 110 नंबर हमारे बहुत आसानी से आएंगे। अगर हम आज से अभी तक आपने Unpaid Academy के जितने भी वीडियोस देखे हैं, नहीं देखे हैं, फिर से आप एक लाइन से देखिए और अभी से रेगुलर आप हमारे साथ प्रॉमिस करिए कि जितने वीडियोस बनाएंगे आप रेगुलर उसको देखोगे, रेगुलर उस पर मेहनत करोगे, अपना हार्डवर्क करोगे। अगर इतना आप कर लोगे तो ये तो 110 मार्क्स यार मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, आपसे दुनिया की कोई ताकत यार छीन नहीं सकती है। तो बिल्कुल अभी कुछ लोगों के कमेंट्स आए और कुछ लोगों के मुझे मैसेज भी आए कि सिलेबस तो बहुत टफ है, I S P C S बना दिया है, माना कि यार देखो टफ तो कर दिया है, ठीक है, तो लेकिन यार forty two hundred grade pay की नौकरी है, बयालीस सौ ग्रेड पे की, तो बाकी फिर लेखपाल की परीक्षा होती है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की, तो उसमें इतना कंपटीशन रखते हैं, तो खैर करने को कर सकते हैं। पहले सरल था, नहीं करना चाहिए था, लेकिन पता नहीं खैर उन्होंने कर दिया है, लेकिन कर दिया है तो यार हमें पढ़ना ही पढ़ना है, पढ़ने के अलावा ऑप्शन कोई हमारे पास है नहीं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम पढ़ाई पे फोकस करते हैं, जो उन्होंने कर दिया है वो उनकी टेंशन है, वो करते रहते हैं, ठीक है, वो इसी में पारंगत है। हमारा काम है पढ़ना, हम इसको पढ़ेंगे। जो देखिए एक सौ दस नंबर तो ऐसे आ रहे हैं, ठीक है, बाकी के रहे चालीस मार्क्स, तो वो हमारा जो बाल मनोविज्ञान वाला एरिया है वो हम पढ़ लेंगे। थोड़ा सा जो हमारा साइंस एंड टेक आ रही है पाँच नंबर की, वो हम पढ़ लेंगे, उसमें हम इंपॉर्टेंट पचास से सौ क्वेश्चन आपको दे देंगे, वो आप पढ़ लीजिएगा, उसी में से पाँच से दस क्वेश्चन फंस जाएंगे। कोई उसमें पता है मुझे क्या क्या वो पूछ सकते हैं, क्योंकि इससे पहले जो मतलब जब मैं जिन चीज़ों से जुड़ा हूँ उसमें साइंस एंड टेक आती है, ठीक है, तो उसके लिए आप बहुत ज़्यादा लोड मत लीजिए। तो ये है हमारी स्ट्रैटेजी, तो फोकस करना है इस पेपर पे, जितनी ये चीज़ें लिखी हुई हैं इसको ध्यान में रखिए, बाकी चीज़ें साइड बाय साइड कवर होती रहेंगी। तो फोकस रखना है इन 110 नंबर्स पे, अगर ये आपके आ गए तो उधर के मैं गारंटी ले रहा हूँ आप अपने आप लेके आ जाओगे वहाँ से 20 से 25 नंबर। और अगर आप, अगर आप अपने एग्जाम्स में 125 से 130 का स्कोर ले आते हो डेढ़ सौ में से, या 120 भी ले आते हो, यार ये बहुत ही ऑनरफुल और बहुत ही रिस्पेक्टेड स्कोर होगा। आप यकीन मान लीजिए आप किसी भी जनपद से हो गए, आपका सिलेक्शन पक्का होगा। आप हमें कमेंट में बताइएगा सर मेरा सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो अब परेशान मत होइए बिल्कुल।
सिलेबस तो यार यही है और इसमें तो अब कोई चेंज खैर नहीं होगा मेरे मेरे हिसाब से, और चेंज होना भी नहीं चाहिए क्योंकि अब सिलेबस फ़िलहाल तो ठीक ठाक लग रहा है। तो अब आइए मेहनत स्टार्ट कर देते हैं, आज से लग जाते हैं एकदम। मैथ्स चल रही है, मैथ्स के साथ रेगुलर लगे रहिए और जितना मैं होमवर्क देता हूँ होमवर्क करिए, और प्लस आप प्लीज़ कमेंट्स करते रहिए ताकि हमें पता चले कि प्रॉब्लम्स कहाँ पे आ रही हैं, कहाँ पे मैं कुछ गलतियाँ कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि परफेक्ट तो मैं भी नहीं हूँ यार, ठीक है। तो आप लोग जुड़े रहिए Unpaid Academy से, एंजॉय करते रहिए इसी तरह से सारे वीडियोज़, और हम बहुत आसान आसानी से परीक्षा क्रैक करेंगे, नौकरी भी पाएंगे। Thank you so much guys, thank you.